C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की हिंदी की पाठ्थे पुस्तक रिमजिम में संकलित पाठ की ध्वनी प्रस्तुती पाठ का शीर्षक है जब मुझको साप ने काटा एक दिन मैंने अपने आहाते में एक चोटा सा साप रेंगते देखा वह धीरे धीरे रेंग रहा था मुझको देखते ही वह भागा और वहीं पर पढ़े हुए नारियल के एक खोल में खुसकर छिप गया मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुझ बंद कर दिया उसे लेकर मैं नानी के पास दोड़ गया मैंने कहा नानी देखो मैंने साप पकड़ा है नानी चीख उठी साप वह इतना खबरा गई कि लगी जोर जोर से चीखने पकारने साप, साप, साप नाना ने सुना तो अंदर दोड़े आए जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर साप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे चीख कर दूर फैक दिया नाना साप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की जाड़ी में गायब हो गया नाना ने मुझसे कहा खबरदार फिर कभी साप के पास मत जाना साप बहुत खतरनाख हुता है उसी दिन शाम को मैं एक बर्र को पकड़ने की गोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया बड़ी जोड से दर्द उठा मुझे दर्द से कराते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे साप ने काट लिया है मैंने तोड कर नानी को उगली दिखाई उन्होंने जल्दी से नाना को पकारा सुनो नाना तुरान तोड़े आए और मेरी उगली को देखा जहां बर्र ने काटा था बहां नीला निशान पड़ गया था वह चट मुझे कोद में उठाकर बाहर भागे बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वह अपने घर से दूर एक चोटी सी चोंपड़ी के सामने चाकर रुके वहां पहुचते ही उन्होंने आवाज लगाई एक बोढ़ा आदमी बाहर निकला वह साम के काटने का मंत्र चानता था नाना ने उससे कहा इस बच्चे को साम ने काट लिया है इसकी जार फूक कर दो बोढ़ा मुझे छोपड़ी में ले गया उसने मेरी उंगली देखी और बोला चुपचा बैठो हिलना डुलना मत फिर पीतल के बरतन में पानी लाया और मेरी सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा मैं चाता तो बहुत था कि उस बोड़े को बता दूँ कि मुझे सामने नहीं बर ने काटा है पर मेरी नाना मुझे कसकर पकड़े रहे और मुझे पोलने ही नहीं दिया जैसे ही मैं कुछ कहने को मुझ खोलता वह डांट कर कहते डर के मारे मैं चुप हो जाता हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहाँ आप उँची सब लोग उदास खड़े देखते रहे तब तक मेरी उंगली का तर्थ चा चुका था फिर भी मुझे वहाँ जबरदस्ती बैठकर चाड़ फूक करवानी पड़ रही थी कुछ मीनट बाद बूढ़ा आदमी उठा उसने उसी बरतन के पानी से मेरी उंगली थोई और मुझे पिलाया भी उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो फिर वह नाना से बोला जै हो भगवान की अब बच्चा खत्रे से बाहर है अच्छा हुआ आप समय रहते मेरी पास ले आए बड़े जहरीली साप ने काटा था दखने बाद दखने बाद सब लोगों ने बूरे को उसके अगभूत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया घर लोटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत से चीजें भेट में भेजी जब मुझको साप ने काटा अभियाव सुन रहे थी ये कारिक्रम विशे संचालन प्रोफेसर मंजुला माथुर पाठ समन्वै लता पांडे नर्मान संचालन प्रभुदेयाल खटर आलेक शंकर कलाकार राममैनी, राजेश आहुजा, मंजुमैनी और आकाश तक्नीकी नर्देशन सतीश लाडे ध्वन्यंकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदेयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन तक्नीकी नर्मान सहर नर्मान सहर लाडेशन दूट बाउर लाई बाउआपिट, पर जना धुछ, जल बाउए दिए.